अगेन डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Tds equation को देखने वाले हैं। कहाँ से आया, कैसे आया, क्या है ये, क्यों लगता है ये, ठीक है, क्या इंपॉर्टेंस है इसका, ये जानने वाले हैं। तो सबसे पहले ये जान लीजिए आप लोग कि भैया ये कंबाइंड इक्वेशन होता है first and second law of thermodynamics के, ठीक है। चलिए बताने से पहले मैं ये भी बोल दूं कि भाई इसके पहले की वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आपको जरूर जाके उसको चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। कोई क्वेश्चंस वगैरह है तो आप नीचे मेरा ईमेल आईडी दे रखा होगा या सोशल नेटवर्किंग साइट का, का लिंक दे रखा होगा, टेलीग्राम का लिंक दे रखा होगा, उस पर जाके आप लोग मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं और उस ग्रुप में जाके अपने क्वेश्चंस वगैरह पोस्ट कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय के बाद स्टार्ट करता है। मैं हूं अमन कुमार आजाद और आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shanti classes S के आजाद मैकेनिकल इंजीनियरिंग पे। यदि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए, तो कहता है ये इक्वेशन आपने बचपन से पढ़ते आए हो, ठीक है, ये del Q equal to D U plus P D V, ठीक है। लेकिन देखो हमने जो इक्वेशन पढ़ा था वो कुछ और था। हमने पढ़ा था del Q equal to D U plus del W, ठीक है, हमने ऐसा इक्वेशन पढ़ा था। इसके ही पहले हमने इक्वेशन लाइन से सिस्टमेटिक ढंग से ड्राइव किया था और हर स्टेप में हमने अजम्पशन लिया था। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखा तो उसको जाकर सबसे पहले जरूर देखिएगा, पूरा प्लेलिस्ट देखिए, शुरू से स्टार्टिंग से देखिए, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं इसको हमने पी डी भी लिखा करा कि क्या हर वक्त लिख सकते हैं कि नहीं, कंडीशन है, यानी कि ये जो फॉर्मूला आपके सामने लिखा हुआ है ये कुछ कंडीशन के साथ वैलिड है, हर जगह वैलिड नहीं है ये। तो कहोगे सर कौन सा कंडीशन है, ये कंडीशन बताइए इसका, ठीक है। तो कंडीशन जानते हो कि भाई ईएससी के एग्जाम में आपको यूपीएससी के एग्जाम में कंडीशंस लिखने होते हैं, कुछ भी आप लोग आते हैं उसके लिए कंडीशन लिखना होता है। तो कहता है ये कंडीशन तभी लगेगा ये इक्वेशन जब सिस्टम क्लोज सिस्टम, ठीक है, ओपन सिस्टम के लिए नहीं लगेगा। और कह रहा है कि इनके एनर्जी में जो चेंजेस हो रहा है, काइनेटिक एनर्जी में चेंज और पोटेंशियल एनर्जी में चेंज, ये बिल्कुल जीरो होना चाहिए, तब जाके ये फॉर्मूला लगेगा। तीसरा कंडीशन कहता है कि ये क्वासी स्टैटिक प्रोसेस होना चाहिए, यानी कि रिवर्सिबल प्रोसेस होना चाहिए, तभी जाके आप लोग यहाँ जो आप लोगों ने वर्क डन है उसको पी डी वी आपने लिखा है, तो ये फॉर्मूला सिर्फ तभी काम करता है जब प्रोसेस क्वासी स्टैटिक या फिर रिवर्सिबल होता है, ठीक है। तो अगर ये इक्वेशन हमको लगाना है तो निश्चित रूप से हमें प्रोसेस को क्या मानना पड़ेगा भाई, तो रिवर्सिबल मानना पड़ेगा, ठीक है। ये सब तो ठीक है, मानते ही है, हर जगह लगाते ही है, ठीक है। लेकिन हम लोग जो एक चीज़ मान रहे हैं यहाँ पे वो है रिवर्सिबल। तो रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए आप जानते हो कि जो एंट्रोपी में चेंज आता है वो किसके बराबर होता है भाई, तो ये होता है डेल क्यू बाय टी के, ठीक है। तो इसके बराबर होता है। यहां से हमने क्या लिख लिया भाई, तो कहता है डेल क्यू को तुम लिख सकते हो टी डी एस, ठीक है। इसको ले जाके यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिए हैं और इसको इस प्रकार से लिख दिया है। अब कहता है डेल क्यू इक्वल टू होता है D U plus P D V, तो मैं इसको क्या करता हूँ भाई कि इसके बराबर मैं लिख देता हूँ D U plus P D V, ठीक है। तो यहाँ से मेरा एक इक्वेशन Tds equation बन के तैयार हो गया है। Tds equation क्या बन के तैयार हुआ, तो ये Tds equation हमारा कहता T D S equal to D U plus P D V.
इसको कहते हैं हम लोग Tds equation. क्या बोलते हैं इसको? Tds equation, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिए इस Tds equation को ड्राइव करते वक्त आपने प्रोसेस को रिवर्सिबल माना है, माना है ना। पर कमाल की बात यह है कि हमने derivation के लिए जरूर प्रोसेस को रिवर्सिबल मान लिया है, लेकिन ये Tds equation रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस दोनों के लिए वैलिड है। तभी तो ये कंबाइंड फॉर्म इक्वेशन है। इसमें फर्स्ट लॉ का भी आ जाता है और सेकंड लॉ भी आ जाता है। सेकंड लॉ आ रहा है तो जाहिर सी बात है सेकंड लॉ आएगा तो एनर्जी के क्वालिटी को एक्सप्लेन जरूर करेगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन जो है वो रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस दोनों के लिए वैलिड है, ठीक है। अब कहोगे सर ये पल्ले नहीं पड़ा सर, ऐसे कैसे करती हैं आप लोगों ने कि ये Tds equation आप ड्राइव कर रहे हो या इसको रिवर्सिबल बोल के आप कर रहे हो कि रिवर्सिबल में लगा देना काम चल जाएगा। कि हाँ, यहाँ पे मैंने देखो इसको समझाया कि आखिर क्यों ऐसा होता है कि एक ये स्टेट है, एक ये दूसरा स्टेट ये है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, जूमिंग में फेर देता हूँ, zoom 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 zoom, चलिए जूम हो गया। अब देखिए कहता है ये देखिए आपका ये डायग्राम है, माने तो पीवी डायग्राम है, कोई भी डायग्राम नहीं, ये दो स्टेट है वन और टू, या एक स्टेट दूसरा स्टेट तक हम लोग किसी गैस को लेके जा रहे हैं रिवर्सिबल प्रोसेस से, और एक और प्रोसेस लेके जा रहे हैं इरिवर्सिबल प्रोसेस से एक से दूसरा स्टेट में। तो कह रहा है इंटरनल जो इंट्रॉपी में चेंज है रिवर्सिबल प्रोसेस में, एक से दूसरे जो रिवर्सिबल प्रोसेस किया उसमें, तो कह रहा है मान लेते हैं दस जूल का चेंज है। तो जानते हो कि जो इंट्रॉपी में जो चेंज होता है वो एक स्टेट फंक्शन है, वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता है। तो कह रहा है अगर ऐसा है तो S two minus S one जो होगा वो डेल क्यू बाई टी के बराबर होगा, ठीक है, और वो दस के बराबर होगा। कहता है इरिवर्सिबल प्रोसेस में क्या है सर कि इरिवर्सिबल प्रोसेस में भी इंटरनल एनर्जी में जो चेंज होगा वो उतना ही होगा, क्योंकि यह स्टेट पर डिपेंड करता है, एक और दो पे ये दस ही होगा। लेकिन फॉर्मूला यहाँ जो होगा वो del Q plus del S generation होगा। अब कहोगे सर डेल क्यू तो उतना ही होगा दस, अरे डेल क्यू यहाँ पर दस नहीं है, ये तो रिवर्सिबल जब प्रोसेस कराओगे तब डेल क्यू जो होगा वो दस के बराबर है। यहाँ पे डेल क्यू आई टी का वैल्यू आठ ही है और जो जनरेशन है वो दो है। या फिर कहो कि ये अगर आपका सात है तो ये आपका कितना होगा तीन, लेकिन आना तो दस ही है, क्योंकि जो रिवर्सिबल में जो चेंजेज आया है वही इरिवर्सिबल में भी चेंज आएगा। तो जितना आपका अगर इंट्रोपी में जनरेशन होगा उतना से ये आपका कम जाएगा, ठीक है। तो कह रहा कि दोनों का प्रोडक्ट, लेकिन दोनों का जो एडिशन है वो सेम ही आना है, ठीक है, क्योंकि इंट्रोपी जनरेशन इरिवर्सिबल हो सकता है या फिर वो पाथ पे डिपेंड कर सकता है, पर इंट्रोपी में चेंज होता है वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता है, वो एक स्टेट फंक्शन है, ठीक है। तो चलिए इसको आपने समझ गए होंगे अच्छी तरह से कि आखिर क्यों Tds equation जो है वो रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस दोनों पे लग जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। कहता है एक और आपको Tds equation जानना है, ठीक है। तो मैंने एक और आपको बताया था, आपको कुछ कुछ क्या बताया था जी, तो कहता है H equal to U plus P V. ये जो है ये मैंने बताया था कि जब टरबाइन का एनालिसिस मुलर साहब कर रहे थे तो वो बार बार U plus P V जो था वो बार बार उनके इक्वेशन में आ रहा था, तो उसको उन्होंने H कह दिया था।
ठीक है। और इसी एच को इंथैल्पी कहा गया, तो इंथैल्पी है तो मैंने इसको डिफ्रेंशिएट किया, डिफ्रेंशिएट किया तो, तो आया D H equal to D U plus P D V plus V D P, ठीक है। अब ये जो था ये अभी अभी मैंने इक्वेशन वन से इसको पुट किया, इक्वेशन वन से इसको पुट करो, टी डी एस, ये टी डी एस के बराबर है, तो टी डी एस इसके जगह पे लिख दिया। अगर इसके जगह पे हम टी डी एस लिखेंगे तो ये आपका टी डी एस हो गया, इसको ले जाकर मैं इधर घटा देता हूँ, ठीक है। तो टी डी एस इक्वल टू क्या हो गया मतलब D H minus V D P, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन आपके मिल गए हैं और इन्हीं दोनों इक्वेशन को हम लोग टी डी एस इक्वेशन कहते हैं। इसको याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे ये फॉर्मूला भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। और ये मैंने बताया है कि दोनों इक्वेशन जो हैं, ये वन और टू जो दोनों इक्वेशन है, ये आपके both equation valid for the all process, reversible process रहे या फिर इरिवर्सिबल प्रोसेस रहे, ये दोनों के लिए वैलिड है, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये मैंने पूरा एक्सप्लेनेशन दिया यहाँ पे, पूरा मैंने लिख लिख के समझाया आप लोगों को। क्या लिखा हुआ है भाई, तो कहता है कि दो TDS equation were developed with internally reversible process in mind, but the results often are applicable when the actual process is irreversible. क्योंकि हम यहाँ तक कि हमने भाई जो Tds equation को ड्राइव किया है वो प्रोसेस को रिवर्सिबल मान के, के ड्राइव किया है, लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि ये टीडीएस, Tds equation जो है वो इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए भी लग जाता है। तो इसको ध्यान रखिएगा, ये बार बार आता है कि रिवर्सिबल के लिए वैलिड है क्या इरिवर्सिबल के लिए वैलिड है, ठीक है। एक और नोट भी मैंने बताया है, कह रहा है कि no condition are required while using TdS equation, यानी कि जब आप टीडीएस इक्वेशन को लगा रहे हैं तो इसके लिए किसी भी कंडीशन की जरूरत नहीं है, जहां मन करे वहां टीडीएस इक्वेशन लगाइए और मजे से उसका लुत्फ उठाइए, ठीक है, किसी प्रकार का कोई कंडीशन इसमें नहीं है। तो चलिए बच्चों आगे देखना है इसमें कुछ और, यदि कुछ और देखना है तो हम लोग इस टीडीएस इक्वेशन को कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व और कांस्टेंट प्रेशर कर्व पे अप्लाई करके देखते हैं। कहता है क्या निकालना चाहते हो, तो मैं टीएस डायग्राम जो है उसका स्लोप निकालना चाहता हूँ, ठीक है। जैसे हम लोग पहले हम लोग पीवी डायग्राम का स्लोप निकाल रहे थे, उसी प्रकार से टीएस डायग्राम का स्लोप निकालते हैं डायरेक्टली। इसका स्लोप का एग्जाम में ऑब्जेक्टिव वगैरह में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सा स्लोप, क्या स्लोप होगा, किसके बराबर होता है, ठीक है। तो चलिए अप्लाई करते हैं। देखिए क्या है भाई, तो कहता है कि कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व है, यानी कि आइसोकोरिक प्रोसेस का ये डायग्राम दे रखा है, ठीक है। और टीएस डायग्राम हमने बनाया है, यहाँ पे टीएस डायग्राम बनाया है और कहा है कि देखो ढेर सारा कर्व है, ये ये ये, और जहाँ पूछ लिया जाता है कि बताइए इसमें से कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व कौन सा है। खैर इसमें तो टिक मारा हुआ है, लेकिन आपसे क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि भैया इसमें कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व कौन सा है तो कैसे बताओगे, ठीक है। तो कहता है इसको बताने का बड़ा शानदार तरीका है, कहता है कि आप टीडीएस इक्वेशन लगाइए इस पर।
T D S equal कौन सा बात है, T D S equal to D U plus P D V, ठीक है। कहता है प्रोसेस कैसा है जी, तो कैसा है प्रोसेस जो है वो कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व है, कांस्टेंट वॉल्यूम है। तो यहाँ पे कांस्टेंट वॉल्यूम है यानी वॉल्यूम कांस्टेंट मतलब यहाँ पे डी वी यानी वॉल्यूम में चेंज जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो गया था T D S equal to क्या बचा हुआ था, डी यू बचा। डी यू मतलब क्या हुआ था, M C V D T, ठीक है, यही ना बचा। डी यू बराबर क्या बता बचा हुआ है, तो कहता है M C V D T. तो इसमें क्या है भाई, तो कहता है M C V D T में जानते हैं कि ये always true for the ideal gas. अरे ये जब इक्वेशन मैंने बताया था कि D U equal to M C V D T, कहता है कि यदि आपका प्रोसेस, ये इक्वेशन कब लगता है जी, तो कहता है कि यदि आपका प्रोसेस कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है तो चिंता मत कीजिए कि कौन सा गैस है, ठीक है। और यदि आपका गैस आइडियल गैस है तो चिंता मत कीजिए प्रोसेस कोई भी हो, ठीक है। तो खैर यहाँ तो कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस ही दे रखा है, तो यहाँ पे कोई भी गैस है चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप इसको बराबर कर सकते हैं, D equal to M C V D T के बराबर कर सकते हैं, ठीक है। कहता है कि ये always true for the ideal gas, if process is isochoric then also true for the any substance, ठीक है। अगर, अगर आपका प्रोसेस आइसोकोरिक है तो भैया फर्क नहीं पड़ता है कि सबस्टांस कौन सा है, ठीक है। लेकिन अगर प्रोसेस आइसोकोरिक नहीं है, ठीक है, तो आइडियल गैस है अगर, तो फर्क नहीं पड़ता है आपका कि प्रोसेस कौन सा है, ठीक है। खैर इसको हमने बराबर ये लिख दिया था टी डी एस जो बराबर आ गया वो सी वी डी टी के बराबर आ गया, ठीक है, ये बराबर आ गया है। उसके बाद यहाँ पे कहा कि देखो टेम्परेचर में देखिए, यहाँ से टेम्परेचर वगैरह में चेंज का देखिए, अगर यहाँ से अगर आप ये टी है डी एस है, आप डी टी के नीचे इसको ले चले जाइए और इसको जो है उसके नीचे लेके चले जाइए, तो ये आपका बन जाता है D T by D S at constant volume equal to T by by C V, ठीक है। और ये क्या है भाई, तो कहता है D T by D S आ गया है। D T by D S मतलब टी एस डायग्राम का का स्लोप, और ये बराबर आया टी बाई सी वी, ठीक है। तो इसको एक तो फॉर्मूला ही डायरेक्टली आप याद रखना, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये बार बार फॉर्मूला ही पूछ लेते हैं ये लोग, ठीक है। अब कहता है इससे डायग्राम बना के पूछे कि इसमें से कौन डायग्राम सही है, तो मैंने बताया कि देखो स्लोप जो है वो टेम्परेचर जैसे जैसे इंक्रीज करेगा वैसे वैसे स्लोप इंक्रीज करेगा, कि सी वी तो कांस्टेंट है, ठीक है। तो टेम्परेचर इंक्रीज करने का मतलब देखो जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करा इसका स्लोप घटता जा रहा है, घट रहा है ना, यानी कि ये कर्व नहीं होगा। इसमें देखिए टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है वैसे वैसे, ठीक है, टेम्परेचर इंक्रीज करने का मतलब ऊपर जाना ना, तो जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है इसका भी स्लोप कमता जा रहा है, नहीं कम रहा है। टेम्परेचर इंक्रीज देख रहे हो, यहाँ पे देखिए स्लोप, यहाँ पे देखिए स्लोप, और और ऊपर जाओगे तो स्लोप ऐसे ऐसे कमता जाएगा। तो टेम्परेचर जैसे जैसे इंक्रीज कर रहा है वैसे स्लोप इसका भी कम रहा है। कर इसी का जो है वो स्लोप जो है वो टेम्परेचर इंक्रीज करने के साथ साथ क्या हो रहा है जी, तो बढ़ता जा रहा है, ठीक है। टेम्परेचर टेम्परेचर ऊपर की ओर इंक्रीज हो रहा है, ध्यान रखिएगा।
टेम्परेचर जैसे जैसे हम कर्व, जैसे जैसे टेंजेंट जो है वो ऊपर जा, जा रहा है वैसे वैसे स्लोप बढ़ रहा है। तो इसका मतलब है कि इसमें सही डायग्राम जो है वो ये वाला डायग्राम, बी वाला डायग्राम जो है वो सही है, कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन से टफ टफ पूछे जाते हैं कि इसे बताइए कौन है क्या है, तो हम लोग बता सकते हैं, ठीक है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। आगे चलते हैं, कहता है कांस्टेंट वॉल्यूम वाला भी देख लेते हैं भाई, कांस्टेंट वॉल्यूम वाला क्या है हाल है भाई, ठीक है। तो ये है आपका कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व, ठीक है, कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व ये है आपका। कहता है क्या है सर इसमें, कहता है कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व में आप भी ये इक्वेशन लगाओ, टीडीएस का सेकंड इक्वेशन कहता है TDS equal to D H minus V D P, ये हमने लगाया, ठीक है, मास से डिवाइड किया कर दिया है, सब छोटा छोटा हो गया है, ठीक है। तो कहता है इसमें क्या है सर, तो कहता है इसमें कांस्टेंट प्रेशर है तो ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, यानी टीडीएस जो बराबर होगा डी एच के बराबर होगा, और डी एच में हम लोग जानते हैं कि सी पी डी टी के बराबर होता है, होता है ना जी, अरे एम सी पी डी टी बराबर होता है, मास से तो मैंने डिवाइड कर रखा है ना सब सभी जगह, तो मतलब छोटा सब छोटा छोटा हो गया है, ठीक है। तो एम से मैंने डिवाइड कर रखा है, तो तो D T by D S constant pressure पे क्या इसके बराबर हो जाएगा भाई, तो कहता है टी बाई सी पी के बराबर हो जाएगा, किसके बराबर हो जाएगा, टी बाई सी पी के, ठीक है। अब ये बताने की जरूरत नहीं है कि सी पी जो होता है, सी पी जो होता है सदैव बड़ा होता है सी वी से, ये बताने की जरूरत है नहीं। तो सी पी चूंकि नीचे आ गया तो जाहिर सी बात है इसका जो स्लोप होगा वो कम होगा कांस्टेंट वॉल्यूम वाले कर्व से, ठीक है। कांस्टेंट वॉल्यूम का जो स्लोप है, ठीक है, ये मैंने लिखा भी है कि slope is more than the constant pressure curve, यहाँ पे लिखा slope less than the constant volume curve, क्योंकि यहाँ पे सीवी से डिवाइड हो रहा है और यहाँ पे सीपी से डिवाइड हो रहा है। समझ में आ रही है बात जी, बात समझ में आ गया कि नहीं आया? नहीं आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। यहाँ पे मैंने पूरा समझाया है कि सीपी जो बड़ा होता है भैया सीवी से बड़ा होता है, यानी कि वन बाई सीपी जो होगा वो बड़ा होगा वन बाई सीपी से, ठीक है, यानी कि टी बाई सी भी बड़ा होगा टी बाई सीपी से। ये मैंने पूरा डिटेल में समझा रखा है, ठीक है। यानी कहने का मतलब है कांस्टेंट वॉल्यूम कर्व जो होगा इज मोर स्टीपर, वो ज़्यादा स्टीपर होगा, ठीक है। यहाँ पर टी एस डायग्राम में मैंने दिखा रखा है आपको, ठीक है, कि देखिए भाई एगो ये वाला कर्व है और एक ये वाला कर्व है, ठीक है। कौन वाला कर्व होगा भाई, तो कहता है कि ये वाला जो कर्व होगा ये ज़्यादा स्टीपर होगा कांस्टेंट वॉल्यूम वाला। तो ये तरह से दो कर्व देकर पूछा जाता है, तो कौन कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है और कौन कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है, ठीक है। इधर जाहिर जैसी बात है, इधर एंट्रोपी बढ़ रहा है यानी कि हीट एडिशन हो रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग टिक मार सकते हो, ये क्वेश्चन बार बार आता रहता है। ध्यान रखिए, मैंने ये बता रखा था कि ये जो इक्वेशन है जो यहाँ पे हमने यूज किया है D H equal to M C P D T, ये ऑलवेज ट्रू है फॉर आइडियल गैस। और ये जो प्रोसेस है, अगर प्रोसेस आइसोबारिक होगा तो कोई भी सबस्टांस के लिए सही है। तो मैंने यहाँ पे कोई भी सबस्टांस के लिए सही ले लिया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये प्रूफ हो गया है, ठीक है। यहाँ पे मैंने ये भी इक्वेशन है, दो इक्वेशन देता है कि भैया यहाँ पे हीट एडिशन होगा तब की बात बताओ, हीट रिजेक्शन होगा तब कौन वाला कौन होगा। तो ये आपका कांस्टेंट वॉल्यूम ज़्यादा स्टीपर रहता है, ठीक है, कांस्टेंट प्रेशर वाला उसके बाद रहता है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, इसको बड़ा एकदम अच्छे से याद कर लीजिएगा, मजाक में मतलब लेना, ठीक है, कि जल्दी जल्दी बता के निकल गया तो हमको भी दिमाग में आया नहीं चला गया। आप बढ़िया से कॉपी में लिखिए, वी वी आई लिखिए, बार बार उसको रिपीट कीजिए, रिवीजन कीजिए दस बार। मुझे वीडियो का लेंथ थोड़ा सा बड़ा नहीं करना होता, इसलिए मैं जल्दी जल्दी बोल के निकलता हूँ, ठीक है। ऊपर से आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो, शेयर नहीं करते हो, इसलिए भी थोड़ा सा फास्ट निकलते हैं, ठीक है। जल्दी जल्दी कवर कर लो, सिलेबस कंप्लीट कर दो, जो बच्चा पढ़ने वाला पढ़ ही लेगा, ठीक है। तो हीट रिजेक्शन में जो आपका ये दो देखो हीट रिजेक्शन हो रहा है, एंट्रोपी कम रहा है, पीछे आ रहा है, कर पीछे आ रहा है, तो ये कांस्टेंट वॉल्यूम वाला ये है और कांस्टेंट प्रेशर वाला ये है। जो ज़्यादा स्टीपर है वो कांस्टेंट वॉल्यूम है, इसमें भी ज़्यादा स्टीपर कौन है भाई, तो ये वाला है। तो यहाँ पे ये वाला आपका कांस्टेंट वॉल्यूम है और ये आपका कांस्टेंट प्रेशर है, ठीक है। उस स्लोप से भी देख ले सकते हो आपको, क्योंकि मैं तो मुझे तो स्टीपर स्टीपर समझ में आता नहीं है, तो मैं तो जानता हूँ कि भैया जो स्लोप होता है वो टी बाई सी पी होता है, क्योंकि इसे भी ये फॉर्मूला याद ही रखना है, एक टी बाई सी भी होता है, ठीक है। तो जो स्लोप होगा वो आपका कांस्टेंट वॉल्यूम वाला का स्लोप ज़्यादा होगा, कांस्टेंट प्रेशर वाला का स्लोप ज़्यादा कम होगा। तो मैं सीधे सीधे एक एक ऐसे लेता हूँ, ठीक है, एक टेम्परेचर को ले लिया, ऐसे नहीं, एक कांस्टेंट टेम्परेचर मैंने ले लिया और दोनों जगह पर स्लोप निकाल दिया, ये वाला स्लोप निकाला और ये वाला स्लोप निकाला। कहता है कौन वाला ज़्यादा आ रहा है भाई, तो कह रहा है देखो इसमें देखो कांस्टेंट वॉल्यूम वाला ज़्यादा आ रहा है ना, ठीक है, इसमें भी ऐसे ले लेंगे दो, तो दो स्लोप ले लेंगे, ऐसे ले लेंगे और ऐसे ले लेंगे, ठीक है। देख रहे हो ये ज़्यादा स्लोप आ रहा है ना, जिसमें ज़्यादा स्लोप आता है उसको मैं अपने आप कह देता हूँ कि भैया ये क्या है, आइसोकोरिक है, यानी कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है, और जिसका स्लोप कम आएगा उसको हम आइसोबारिक बोल देंगे, ठीक है। तो ये सिंपल सी चीज़ें हैं जिसको मैं यूज करता हूँ, आप लोग भी यूज कर सकते हो, ठीक है। अगला क्या है भाई, तो कहला entropy for the incompressible fluid, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, यहीं पर रखेंगे आज का चीज़ें यहीं तक ख़त्म करेंगे, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग पूरा देखने वाले हैं एंट्रोपी फॉर इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड, जो कि सॉलिड है, लिक्विड है, वो सब चीज़ों के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। एंट्रोपी यहाँ पे हम लोग गैसेस के बारे में देख रहे थे जो कंप्रेसिबल था, इनकम्प्रेसिबल वाले बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। यदि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलना, तो पाप लगेगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में भेजिएगा। देखो यही सिर्फ के कारण आप लोग पास नहीं हो पाते हो, ठीक है। जो लगता है ना कि हम अकेले अकेले चुपके से पढ़ लिए भैया हम दूसरे से काबिल हो गए, ऐसा नहीं होता है। अगर आप दूसरों को शेयर करते हो तो वो भी कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करेगा, डिस्कशन होगा, ठीक है। ऐसे पढ़ोगे, आगे बढ़ोगे, तो अधिक से अधिक इसको शेयर कीजिए। जो भी आपके फ्रेंड्स वगैरह है, जो भैया जैसे तैसे पढ़ रहा है घर पे इधर उधर रह के, उसके साथ शेयर कीजिए, ठीक है। ऐसे आलतू फालतू फालतू का जो को शेयर करते रहते हो, पर इसके लिए आपके पास टाइम नहीं है शेयर करने के लिए, ठीक है। दिन भर इंस्टाग्राम पर देखते रहो, टिकटॉक देखते रहोगे, पर इसको शेयर करने के लिए टाइम नहीं है आपके पास।
फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, जहाँ पे भी आप जो भी आपका ग्रुप है एजुकेशन वाला उसमें शेयर कीजिए इसको, ठीक है। Thank you very much. इस वीडियो में इतना ही था।